तो हेलों प्रेंग कैसे आप दोस्तों आज मैं आपको टारा हूँ समसंग की गलेक्सी वाज 3 के आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताने वाला हूँ इस ट्रिक्स को आप फॉलो करेंगे तो डेफिनिट्ली आपको बहुत मज़ा आने वाला है यह जो हिडन फीचास या टि तो दोस्तों जैसा की मैंने बता है मैं आपको बताने वाला हूँ समसंग वाज 3 के आपको कुछ टेप्स और ट्रिक्स बताने वाला हूँ तो सबसे पहले जो ट्रिक है वो है नोटिफिकेशन को लेकर आपको बता होगा यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलती है ओन स्क् क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे मेरा मैसेज मिल गया और पूरी कन्फर्सेशन आपको पूरी मिल जाएगी यहाँ पर और नीचे की तरफ आएंगे तो आपको खुदी प्रीडिफाइन टेक्स बता देगा पहले कि आप अगर यह भीजना चाहते हैं हाई करेंगे तो यह टाइप के खूल जाएगा आप चाहें तो आइसे यूं करके भी करना आप इन्हें को एक और आप करेंगे तो नंबर जाएंगे और ट्रेस करेंगे तो यह आल आपके सैंडल के और भी करेंगे तो आपको यहाँ पर emojis का option भी मिल जाएगा अब देखेंगे यह आपको emojis भी मिल जाएंगे तो आप कर सकते हैं यह तो हो गया normal ताइब का इसके पास चीजह को यहां पर voice बोल-के भी टाइब कर सकते हैं यहां पर आपको voice type का option मिला है इस पर जैसी आप क्लिक करेंगे यह आप से पूछेगा आपको यहां पर yes कर देना है yes करने क्या दिये speak now पर क्लिक करेगा hi friends how are you my name is sunny aurora तो automatic वो typing हो जाएंगे हो सकता है क्योंकि मेरे समझने में हिंदी बोल रहा हूँ और वो इंग्लिश में लिखता है तो जैसा भी रहेगा वो automatic वहाँ पर type कर लेगा आप देख रहे होंगे yes करने का यह type हो चुका है simply अब मैं यहाँ पर send पर click करूँगा तो यह यहाँ पर send भी हो जाएगा और यहाँ पर आपको instagram की भी आपको notification मिल जाएगी और आप चाहें तो और भी notification यहाँ पर आप access कर सकते हैं तो सबसे पहला जो tip था वो यही था और आप देखेंगे यहाँ पर आपको instagram के tips अगर य notification मिल रहे है, likes, dm, जो भी हो आपको यहाँ पर मिल जाएगा अपनी इसको delete करना चाहते हैं फिर read कर लिया है तो आप यह उपर swipe करेंगे तो वो delete हो जाएगा इसके अंदर और और भी आप customize कर सकते हैं mobile में जाके इसके लिए आपको अपने mobile के galaxy watch में जाना होगा galaxy wireless वाले उसके जाना होगा आपको आप तब भी चाहते हैं आपको दिखे तो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं टन फोर न्यू एप्स यह आपको यहाँ पर इनेबल कर लेना उसके बाद आपको नीचे सारी एप्स मिल जाएंगी जिन जिन एप की आप नोटिविकेशन चाहते हैं लाइक मुझे मेल की भी चाहिए तो मैंने मेल को भी क्लिक कर लिया और भी जितनी भी आपको यहाँ पर काम की जो भी लगते हैं आप उन सब को क्लिक कर लीजिए उन सब की नोटिविकेशन आपको अपने वहाँ पर स्क्रीन पर मिल जाएगी तो यह बहुत ही कमाल काई मुझे सबसे best लगता है उसके आद दोस्तों जो second है कि आप उसका डॉयल को जो उसका faces होता है उसको customize कर सकते हैं जैसे कि आप देखेंगे यह मैंने face को यहाँ पर customize करके रखा हुआ आप देख रहे होंगे यह मैंने पूरा customize कर हुआ है इसके बाद भी अगर आप चाहते हैं कि और भी सको customize करना चाहें तो और अच्छे से भी सको customize करना चाहते हैं और अगर उसमें चूज करने जाए आप यहां पर प्रैस करके रखेंगे यहां पर आपको चूज करने के लिए मिल जाएंगे किसमाइज पर क्लिक करने के तो आपको यहाँ पर arrow से उसको maintain करना है कि यहाँ पर आपको क्या चाहिए नहीं चाहिए आप यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको एक एक करके maintain कर लेना है जो चीज आपको यहाँ पर चाहिए आप उसको choose कर लिजिए नहीं चाहिए तो आपको यहाँ पर ऐसे drag करके वहाँ पर none को लेके जाना होगा और वहाँ पर खाली सब आ जाएगा तो आपको एक एक करके ऐसे choose कर सकते हैं और अच्छे से इसको modify करना है तो आप अपने mobile के थूरू इसको customize कर सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे tax आपको बहुत सारे watch watches मिल जाएंगे अगर आपको अपना face लगाना है तो अपना face भी यहाँ पर लगा सकते हैं आप देख रहे हैं जैसे कि मैंने यहाँ लगा रखा है अगर मैं आप देखे हूँ मैंने यह face लगाया हुआ है जब भी आप अपने watch को on करेंगे तो हर बार आपको face automatic change होगा कैसे जैसे कि अभी देखेंगे watch बंद हो जान दो मैं आपको पताता हूँ कैसे यह बंद हो गई है अब मैं इसको करता हूँ on तो आप देखेंगे face यहाँ पर change हो गया है तो हर बार जब भी बंद होके light चालो होगी तो हर बार face change हो जाएगा तो अब मैं आपको बताता हूँ face को कैसे customize कर सकते हैं तो इसके लिए बापिस आपको अपने samsung की app में जाना है mobile में जा गया पर कोई सा भी आपका mobile है तो आपको इस app में चले आना है लाइग मुझे इसको customize करना है मैं इस पर click करा यहां पर क्लिक कर दिया कश्टमाइज भी क्लिक करने गया अगर आपको लगता है कि से मुझे बैटरि की notification चाहिए तो आप यहां पर टिक कर लेंगे जो बैटरिक चेंज करना चाहें तो इस वाले का color change करने का option नहीं दिया तो मैं दूसरा बताता हूं like जैसी यह वाला है इस पर गया मैं customize पर क्लिक करा तो यह सब तो आप हटा सकते हैं इसके बाद आप यहां पर इसके predefined panel दिये गए आप इसको भी customize कर सकते हैं इसको भी लेना चाहिए ले अधरी के से वर्क करता है उसके अपने वह ने आपको photos का बताया था आप यहां photos पर जाएंगे photos पर जाने का यहां कश्माइस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप चाहें तो अपनी camera से फोटो कीच के वहां पर लगा सकते हैं या फिर आप अपनी gallery से भी photos को उठा सकते हैं मुझे वाली photos लगानी है तो मैंने photos को भी चूस कर लिए और यहां से इसको done कर दिया done करने क्याद एक को आप क्रॉप कर लेना आपको यहां पर लगा देना है maximum आप 500 यहां पर photos को slate कर सकते हैं और यहां पर डन कर देंगे और यहां पर आप चाहें तो जैसे आप मुझे color क watch set करना है color type यह देख रहे हैं जैसे कि मैंने यहां पर right hand कर लिया यह नीचे आजाएगा और यह यहां पर इधर आजाएगा जहां भी आपको watch के face चाहिए वहां ले लिजिए और यहां पर आप चाहें तो उसका color भी customize कर सकते हैं तो यह आप यहां पर कर सकते हैं तो बहु बहुत सारे watch faces मिल जाएंगे यहां पर भी और आप चाहें तो galaxy store में जाके भी download कर सकते हैं तो बहुत ही कमाल के यह feature दिया गया है उसके दोसो third feature दिया गया है find का अगर आपको find करना हो कि आपकी watch का है तो आप अपनी galaxy wear के थुरू इस app के थुरू आप अपनी उसको watch को ring कर सकते हैं और ताकि आप easily उसको find कर लें तो उसके लिप आपिस आपको उसी app में जाना है उस app में जाने के आपको नीचे मिलेगा find my watch को option आपको दिख रहा होगा find my watch को option आपको यहां पर दिख रहा है जैसी आप उस पर click करेंगे तो दोस्तों जैसे कि मतलब आप यहां पर उसको आप ring कर सकते हैं और वहां पर उसकी location को भी trace कर सकते हैं कैसे हैं जैसी मैं find my face पर click करूँगा तो आप देखेंगे यहां पर location भी वह बता रहा है कहां पर है location मेरी watch आप चाहे तो navigate कर सकते हैं और चाहे तो ring कर सकते हैं जैसी मैं ring पर click करूँगा तो मेरे वहां पर watch एक ring आने लग जाएगी वो बता कौं कैसे आप देखेंगे यह ring यहाँ पर आ रही है आपको दिख़रा होगा यह ring यहाँ पर आ रही है और वहाँ पर vibrate भी हो रहा है और अब मुझे यहाँ पर इसको cancel करना हूँ तो मैं हाँ से इसको drop करूँगा तो यह cancel हो जाएगा तो ऐस यह कर सकते हैं ऐसे ही अगर आपको अपने mobile को find करना हो तो आप अपने वाइल को भी हाँ पर find कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर इसको swipe करना होगा यहाँ swipe करने का तो आपको अपनी सारी apps में जाना होगो जैसे कि यहाँ पर मेरे पास second page पे दिख रहा है और आपको यहाँ पर find वाला option मिल रहा होगा आपको उस पर click करना है जैसे ही आप उस पर click करेंगे तो यह बोलेगा find my phone का option आ गया और आपको ring पर click कर देना है जैसे ही आप ring करेंगे अगर आपका phone वहाँ पर silent पे भी होगा तो भी वहाँ पर bell बज़ रही है पर मैंने इसलिए bell हटा दी क्योंक पर माँलो आपको यही screenshot किसी को भीजना ही किया मेरा इतना अभी यहाँ पर आ रहा है तो आप यहाँ पर double click करके इसका screenshot क्लिक कर सकते हैं और यह screenshot आपके connecting device में save भी हो जाएगा और इसकी gallery में भी save हो जाएगा आप इसकी gallery में भी उसको find कर सकते हैं जो आपने अभी screenshot लिया कर सकते हैं तो यह feature भी मुझे यह बहुत पसंद आया कि हमने कोई activity करी या फिर कोई भी हमने sports का काम करा हो और हम चाहते हैं कि हमारा जो काम है किसी को पता लगे कि मलब किसी को हमें share करना है कि हमने इतनी activity करी है तो आप screenshot करके हाँ पर send कर सकते हैं उसके दोस्तों एक चीज इसको इनेबल और disable कर सकते हैं कैसे जैसे कि आप देखेंगे मैंने एक दो तीन मैंने यहां पर थ्री बार fingers को टच करा और यह मेरा पूरा device gray scale में चला गया आप देख रहे होंगे पूरा device यह gray scale में चला गया है बहुत इजी तरीकिसा आप इसको इनेबल और वैसे ही जैसे आपको इसको इनेबल कर देना है इसको इनेबल करने के बाद आप यहां पर ग्रे स्क्रीक लिए यही useful लगा तो मैंने उसको इनेबल कर लिए और आप इसको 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 इनेबल कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं तो दोस्तों चैसा कि उन्हें बताया है मैं आपको एक कमाल का फीचर बताने वाला हो यहाँ पर आप क्या होगा अपनी Galaxy Watch को आप यहाँ पर Galaxy Watch को यहाँ पर Touchpad की तरह यूज कर सकते हैं Touchpad मतलब की यहाँ पर एक माउस पेज आ जाएगा और एक माउस करजार आपको अपनी डिवाइस में दिख जाएगा और आप उसको इसको इसली उपरेट कर सकते हैं इसके थूरू तो इस फीचर को कैसे ओन करेंगे कैसे इनेबल करेंगे तो आपको व्यूडियो में बताने वालो तो उसके लिए आपको करना क्या है यहाँ जाना है आपको अपने इसके PPT कंट्रोल वाली एप में इस एप में जाने क्याद आपको सारी connecting device मल जाएगी आपको अपनी जो भी connecting devices जिसमें आपको यूज करना है आपको उसको select करना है जैसी यहाँ पर आप select करेंगे तो वो बता देगा connecting to this तो यह connecting होने लगेगा और मैं इसको पहले mobile को unlock कर लेता हूँ तो यह connect हो जाएगा आप देख रहे हैं connect हो गया है आपको यहाँ पर touchpad पर click कर लेना है जैसी आप touchpad पर click करेंगे तो आपको ऐसा option दिखा ही देगा यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है touch and hold the screen then drag your finger to move the cursor around your slide जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर आप देखिंगे मैं यूँ कर रहा हूँ अगर मैं यहाँ पर photo भी click करना जाओ तो यहाँ पर click करूँगा और photo click हो जाएगी अगर मुझे यहाँ पर किसी को इसका वो set करना हूँ focus तो यहाँ पर मैं focus को भी set कर सकता हूँ आप देख रहे होंगे यह सब चीज़े यहाँ से हो जाएगी जो अगर आपको यहाँ से notification एक्सेस करना है notification भी एक्सेस कर सकते हैं settings में जाना है settings में भी जा सकते हैं मतलब यार जो आप अपने device में कर सकते हैं mousepad के दुरू सब यहाँ पर पूरा operate कर सकते हैं हम देख रहे होंगे कितने easily यहाँ पर work कर रहा है आप अपने smart tv में इसको यूज भी कर सकते हैं तो यहारा feature में मुझे बहुत पसंद आया है उमीद है कि आपको मेरी video पसंद आया होगी तो thank you तो दोस्वों जो उमीद है कि आपको यह मेरी video पसंद आया होगी और सबसे जरूरी चीज़ दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना बोले तकि मेरे चैनल की नेक्श उड़ी अपडेट आपको सबसे मिले और हो सके तो मुझे इंच्टागाओं और फेस्बूर फोलो करना भी ना भूले इसका लिंक आपको लिशे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो थैंकी दोस्तों